जी नमस्कार साथियों, welcome to our YouTube channel Dhairya study point. Friends, पिछली वीडियो में अपने 100 क्वेश्चनों पर डिस्कस किया था और वो आपके सिलेबस की यूनिट फर्स्ट के क्वेश्चन थे 100 क्वेश्चन। ये जो 100 क्वेश्चन रहने वाले हैं वो आपकी जो सेकंड यूनिट है जिसमें सिलेबस दे रखा है उस पर आधारित होंगे ये 100 क्वेश्चन। फिर इससे अगली वीडियो जो मैं जल्दी ही डाल दूंगा आज शाम तक, उसमें भी 100 क्वेश्चन होंगे। इन 300 क्वेश्चनों के बाहर कुछ भी नहीं जाने वाला है, बढ़िया तरीके से आप कर लोगे तो। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने दिख रहा है, पृथ्वी के वायुमंडल का कितना प्रतिशत भाग 29 किलोमीटर की ऊंचाई तक पाया जाता है? यानी पृथ्वी से 29 किलोमीटर की ऊंचाई तक वायुमंडल का कितना प्रतिशत भाग कवर हो जाता है? तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, 97% भाग कवर हो जाता है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? चार कथन दे रखे हैं जिनमें से असत्य कौन सा है ये बताना है अपन को। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ये, ये गलत है। ठीक है, ऊंचाई में वृद्धि के साथ साथ जलवाष्प की मात्रा में वृद्धि नहीं होती है। बाकी के जितने भी हैं ये राइट है, इनको बढ़िया तरीके से पढ़ लेना, सारे राइट हैं, लेकिन ये गलत हो जाएगा। तो ये इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी, क्योंकि असत्य ही पूछा था इसमें। अगला क्वेश्चन है, वायुमंडल का सर्वाधिक स्थायी तत्व है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जलवाष्प। जलवाष्प है ना जो बदलता नहीं है, वैसा का वैसा ही रहता है, यानी स्थायी तत्व है। इनमें उतार चढ़ाव आता रहता है, जो गैस है ना उनमें उतार चढ़ाव आता रहता है, लेकिन जो ये जलवाष्प होता है इसमें उतार चढ़ाव इतना नहीं आता है, स्थायी तत्व है वायुमंडल का। तो टॉपिकों के अनुसार इसमें क्वेश्चन दे रखे हैं, जैसे वायुमंडल के बहुत सारे क्वेश्चन दे रखे हैं, फिर दूसरा टॉपिक स्टार्ट होगा, इसके अनुसार दे रखे हैं। वायुमंडल में सर्वाधिक कौन सी गैस मिलती है? तो ये तो सबको पता है, नाइट्रोजन सबसे ज्यादा वायुमंडल में पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में विद्यमान अक्रिय गैस कौन सी है? अक्रिय गैस पूछा इसने, तो राइट आंसर हो जाएगा आर्गन। आर्गन अक्रिय गैस है। अगला क्वेश्चन, वायुमंडल मुख्यतः गर्म होता है, ये इंपॉर्टेंट है, ये तो कंपटीशन में भी आता है, ये इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि वायुमंडल आखिरकार में गर्म क्यों, किस कारण होता है? तो राइट आंसर हो जाएगा बी, पृथ्वी से विकिरण द्वारा। अब अधिकतर जो स्टूडेंट है वो क्या जवाब करके आएंगे, ए, सूर्य की सीधी किरणों के कारण। वो सोचेंगे कि सूर्य से हमें रोशनी मिलती है तो वायुमंडल भी इससे गर्म होता होगा। नहीं, सूर्य से आने वाली किरणें पृथ्वी पर आती हैं, बहुत तीव्र गति से आती हैं और जो पृथ्वी होती है ना उसको अवशोषित कर लेती है, फिर उसके बाद में पृथ्वी में जो उष्मा निकलती है उससे वायुमंडल गर्म हो जाता है। तो राइट आंसर ये हो जाएगा। अगला, निम्न में से कौन सा युग्म वायुमंडल की गैसों की बढ़ती मात्रा को दर्शाता है? बढ़ती मात्रा को दर्शाने वाला युग्म कौन सा है इसमें वो बताना है, तो ए राइट आंसर हो जाएगा। वायुमंडल में सबसे कम ओजोन गैस पाई जाती है, उसके बाद में उससे ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड, फिर उसके बाद ऑक्सीजन और फिर उसके बाद नाइट्रोजन। यानी नाइट्रोजन सबसे ज्यादा पाई जाती है और ओजोन सबसे कम पाई जा रही है। तो ये क्रम पूछा है इन्होंने, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, सूर्य की तीव्र किरणों द्वारा झुलसने से वायुमंडल की कौन सी गैस हमारी रक्षा करती है? और ये क्वेश्चन तो आप बार बार सुनते हो कि सूर्य की जो सीधी किरणें, यानी सूर्य से जो आने वाली सीधी किरणें, पराबैंगनी किरणें, उनको सीधे आने से कौन सी गैस या कौन सी परत रोकती है? तो सबको पता है ओजोन परत रोकती है। यदि ओजोन परत नहीं हो तो सूर्य से आने वाली किरणें डायरेक्ट आए और हमारे जो त्वचा संबंधित रोग हो जाएं या पृथ्वी पर जीवन ही संभव न हो। तो ओजोन परत का इंपॉर्टेंट रोल है, ये भी इंपॉर्टेंट है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी गैस ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए उत्तरदायी है? तो CO2 है, यानी कार्बन डाइऑक्साइड ग्रीन हाउस प्रभाव को बढ़ाती है। जैसे ही इसकी मात्रा बढ़ी तो पृथ्वी पर है ना जो तापमान बढ़ता है और ग्लोब ग्लोबल वार्मिंग का जो इश्यू चल रहा है वो इस कार्बन डाइऑक्साइड जो गैस है इसी कारण चल रहा है। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी के वायुमंडल में पाई जाने वाली निम्नलिखित गैसों का सही अवरोही क्रम क्या होगा? तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो अवरोही, अवरोही का मतलब सबसे ज्यादा मात्रा में जो पाई जाएगी वो पहले आएगी, फिर उससे कम, फिर उससे कम, फिर उससे कम। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सबसे ज्यादा नाइट्रोजन पाई जाती है और सबसे कम नियोन गैस, ठीक है, तो ये क्रम सही जच जाएगा इसमें। अगला क्वेश्चन है, भूपृष्ठ से परावर्तित अवरक्त विकिरण के अवशोषण द्वारा भू वायुमंडल के तापमान में वृद्धि की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो इसे ग्रीन हाउस प्रभाव बोलते हैं, ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा ग्रीन हाउस प्रभाव। अगला क्वेश्चन है, वायुमंडल में नाइट्रोजन का प्रतिशत कितना है? नाइट्रोजन की मात्रा पूछी है, नाइट्रोजन गैस की मात्रा पूछी है। तो फ्रेंड्स इसमें जो ऑप्शन है ना वो गलत दे रखा है, ये गलत हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर सबको पता है सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, मिसप्रिंट हो रखी है इसमें, कभी कभी हो जाती है इसमें, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी। अठहत्तर दशमलव जीरो तीन परसेंट ये नाइट्रोजन पाया जाता है, वैसे लगभग लगभग अठहत्तर परसेंट ही मान लेते हैं। अगला क्वेश्चन, सही उत्तर चुनिए जो कि वायुमंडल की परतों की क्रमबद्धता को दर्शाते हैं, यानी इनको जो पांच परत पाई जाती हैं उनको क्रम से जचाना है, वायुमंडल की जो पांच परतें आप नाम सुनते हो उनको, ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, परिवर्तन मंडल, जिसे अपन क्षोभ मंडल भी कहा जाता है, फिर उसके ऊपर समताप मंडल आता है, फिर मध्य मंडल आता है, फिर आयन मंडल आता है। इस आयन मंडल को बाह्य मंडल भी बोलते हैं, और सबसे ऊपर ही ऊपर आयतन मंडल आता है जिसे अपन बहिर्मंडल के नाम से जानते हैं। तो ये सही क्रम होगा, राइट आंसर हो जाएगा बी। वायुमंडल को क्षोभ मंडल, समताप मंडल आदि परतों में विभाजित करने का मुख्य आधार क्या है? तो तापमान है, तापमान इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि आपने सुना होगा कि क्षोभ मंडल में ऊंचाई के साथ साथ तापमान घटता है, लेकिन इसमें आप देखोगे कि तापमान अधिक होता है।
तापमान क्यों अधिक होता है? क्योंकि समताप मंडल में ही ओजोन परत पाई जाती है और, और ओजोन परत सूर्य की किरणों को अवशोषित कर लेती है, जिससे यहाँ पर गर्मी बढ़ जाती है और यहाँ पर ऊंचाई के साथ साथ तापमान घट ही रहा है। तो तापमान के आधार पर यहाँ पर विभाजित किया गया है इनको। आगे क्षोभ मंडल की धरातल से औसत ऊंचाई लगभग कितनी है? तो क्षोभ मंडल की पूछिए, सबसे पहली जो परत है वायुमंडल की उसके बारे में पूछा है, तो 14 किलोमीटर तक ये पाई जाती है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, कहीं कहीं पर तेरह भी दे रखा होता है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस मंडल को संवहन मंडल भी कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्षोभ मंडल। ठीक है, जो पहली पहली परत है उसके बारे में। ये क्वेश्चन थोड़ा गलत हो जाएगा, ठीक है, ये सही नहीं बना रखा, इसको मैंने देख लिया बड़े तरीके से, तो इसको अपन छोड़ेंगे क्योंकि अभी गलत याद कर लेंगे तो गलत हो जाएगा ना। अगला क्वेश्चन है, क्षोभ मंडल की धरातल से अधिकतम ऊंचाई है। राइट आंसर इसका हो जाएगा डी, इसका राइट आंसर हो जाएगा 18 किलोमीटर। क्षोभ मंडल की धरातल से अधिकतम ऊंचाई कितनी है? 18 किलोमीटर है, जो पहली परत है उसके बारे में पूछ रहा है अभी। अगला क्वेश्चन, क्षोभ मंडल में तापमान की सामान्य ह्रास की एक डिग्री सेंटीग्रेड प्रत्येक, तो ये क्वेश्चन ऐसे बोलना चाह रहा है कि जो क्षोभ मंडल है उसमें कितने मीटर ऊपर जाने पर एक डिग्री सेंटीग्रेड तापमान में कमी होती है? तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आपने सुना होगा एक सौ छियासठ डिग्री मीटर ऊपर जाने पर एक डिग्री सेंटीग्रेड तापमान में कमी आती है। तो आगे चलते हैं, क्षोभ मंडल वायुमंडल का सबसे तप्त परत है क्योंकि, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये पृथ्वी के पृष्ठ से तप्त हो जाती है, क्योंकि पृथ्वी जो है ये धरातल है, इसके जस्ट ऊपर ही जो क्षोभ मंडल आ जाता है, तो इसकी जो उष्मा होती है उसके कारण ये जल्दी गर्म हो जाती है। इसके बाद में समताप मंडल आ जाता है, उसके बाद में मध्य मंडल आ जाता है, उसके बाद में बाह्य और उसके बाद में बहिर्मंडल आ जाता है। अगला क्वेश्चन, क्षोभ मंडल एवं समताप मंडल के बीच स्थित संक्रमण क्षेत्र को क्या कहा जाता है? तो क्षोभ मंडल और समताप मंडल के बीच के क्षेत्र को कहा, क्या कहा जाता है? तो इसको क्षोभ सीमा कहा जाता है। राइट आंसर हो जाएगा क्षोभ सीमा। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी के वायुमंडल का सर्वाधिक घनत्व कहां पर होता है? घनत्व पूछ रहा है, वायुमंडल का सबसे अधिक घनत्व कहाँ होगा? तो क्षोभ मंडल में ही होगा, क्योंकि वायुमंडल का अधिकतर भाग क्षोभ मंडल कवर कर लेता है। अगला क्वेश्चन है, विविध जलवायु एवं मौसम दशाओं को बदलने वाली सभी महत्वपूर्ण वायुमंडलीय प्रक्रियाएं कहाँ घटित होती हैं? तो ये तो सबको ही पता है, क्षोभ मंडल, मौसम संबंधित सभी घटनाएं क्षोभ मंडल में ही होती हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी। आगे चलते हैं, क्षोभ मंडल वायुमंडल का निचला स्तर है जिसकी ऊंचाई भूमध्य रेखा पर होती है। तो भूमध्य रेखा पर इसकी ऊंचाई को पूछा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दस मील तक इसकी ऊंचाई होती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, मेघ गर्जन वायुमंडल की किस परत में होता है? तो अभी अभी मैंने बताया था आपको कि मौसम सब, संबंधित सभी घटनाएं क्षोभ मंडल में ही होती हैं, जैसे कोहरा होना, मौसम संबंधित जितनी भी घटनाएं होंगी, ये मेघ गर्जन ये है ना जो मौसम संबंधित घटनाएं। आगे चलते हैं, परिवर्तन मंडल या क्षोभ मंडल में तापमान ऊंचाई के साथ घटता है। पहले ही बताया था कि जो क्षोभ मंडल होगा वो पृथ्वी से ऊंचाई के साथ साथ इसमें तापमान घटेगा। राइट आंसर हो जाएगा ए। अगला क्वेश्चन है, समताप मंडल है, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्षोभ सीमा के ऊपर स्थित है, राइट है। जैसे क्षोभ, ये क्षोभ मंडल ये आ गया, उसके बाद में क्षोभ सीमा आएगी, उसके बाद में ये जो होगा वो समताप मंडल होगा। तो इसने क्या बोला है, समताप मंडल के बारे में पूछा है, तो ये जो क्षोभ सीमा है उसके जस्ट ऊपर ये कौन सा है, समताप मंडल। तो यहाँ पर दे रखा है कि क्षोभ सीमा के ऊपर स्थित प्रदेश क्या कहलाता है, समताप मंडल कहलाता है। आगे बढ़ते हैं, वायुमंडल की किस सतह में तापमान में बहुत अधिक उतार चढ़ाव नहीं होता है? ज्यादा इनको बहुत कम उतार चढ़ाव होता है, ऐसा बोल सकते हैं अपन। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, समताप मंडल में जो तापमान होता है वो ज्यादा गिरता नहीं, ज्यादा बढ़ता नहीं है, ठीक है। तो तापमान अधिक ही पाया जाता है, आप ऐसा मान सकते हो। क्षोभ मंडल से तुलना की जाए तो समताप मंडल में ज्यादा तापमान पाया जाता है क्योंकि वहां पर ओजोन परत होती है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, ओजोन परत मुख्यतः कहाँ पाई जाती है? तो बार बार मैं, मैंने बताया भी आपको कि समताप मंडल में पाई जाती है ओजोन परत, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी वातावरणीय परत सूर्य की पराबैंगनी किरणों को अवशोषित करती है? यह भी हमने बात की थी कि सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों को अवशोषित कौन करता है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा ओजोन मंडल। और ओजोन मंडल कहाँ पर स्थित है? समताप मंडल में स्थित है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, समताप मंडल को जेट विमानों की उड़ान के लिए आदर्श माना जाता है, क्यों? इसका सो सीधा सा है, इस परत में बादल तथा अन्य मौसमी घटनाएं नहीं होती हैं और साफ मौसम पाया जाता है समताप मंडल में। क्योंकि हमने क्षोभ मंडल की बात की थी तो वहां पर मौसमी घटनाएं घटित हो रही थी, बादल बनते हैं, वर्षा होती है, लेकिन ये समताप मंडल है, इसमें साफ मौसम होता है, बादल भी नहीं बनते हैं और बादल नहीं बनेंगे तो मौसमी संबंधित घटनाएं भी नहीं, नहीं होती, तो बिल्कुल साफ मौसम रहता है और जो विमान है ना जो आसानी से इसमें उड़ाए जा सकते हैं और इसी में उड़ते हैं। डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, समताप मंडल के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? समताप मंडल की वापस से बातें आ गई, तो असत्य पूछा है, गलत पूछा है इनमें से, तो तीन सही होंगे एक गलत होगा इसमें, तो वही खोज लेते हैं। बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। समताप मंडल की सीमा आयन मंडल से मिलती है, ये नहीं है, गलत है, ठीक है, तो ये गलत हो जाएगा। राइट आंसर क्या होगा, बी ही होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, ओजोन परत के प्रतिवर्ष सात प्रतिशत की दर से अवक्षय के कारण उसमें 10 मिलियन वर्ग किलोमीटर आकार का एक बड़ा छिद्र बन गया है। यह छिद्र अवस्थित है, ठीक है, स्थित है ऐसा मान सकते हो आप। तो यहाँ पर ये है ना जो ओजोन परत है ना, इसमें छिद्र हो रहा है, है अभी भी हो रहा है। तो ये कहाँ स्थित है? तो जो अंटार्कटिका के ऊपर है ना, वहां पर स्थित है। अंटार्कटिका जो महाद्वीप आप देखते हो, बर्फ से ढका हुआ महाद्वीप, उसके जस्ट ऊपर ही है ये जो छिद्र बना है ना वो। आगे बढ़ते हैं, वातावरण की वह परत जो रेडियो तरंगों को परावर्तित करती है कौन सी है? तो ये राइट आंसर हो जाएगा ए, आयन मंडल है, राइट आंसर है, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं? बाह्य मंडल भी बोला जाता है। आगे बढ़ते हैं, संचार उपग्रह किस वायुमंडलीय स्तर में स्थित है? तो वही क्वेश्चन है, यहाँ पर रेडियो तरंगे संचार का माध्यम है, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा आयन मंडल, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आयन मंडल में ही रेडियो तरंगे परावर्तित होती हैं, तो आयन मंडल इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। दोनों ही चीजें संचार साधन और रेडियो तरंगे है ना जो इस आयन मंडल में ही होती हैं। अगला क्वेश्चन है छत्तीसवां, वायुमंडल में ओजोन स्तर के अवक्षय का कारण निम्नलिखित में से कौन सा रसायन है? यानी ओजोन परत को जो नुकसान हो रहा है इसका प्रमुख कारण किसे माना जाता है? तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो होता है वो ये है ना जो इसी कारण से ये इसमें छिद्र हो रहा है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन है ना जो ये फ्रीज होते हैं ना, इनमें ज्यादा पाया जाता है, तो नुकसानदायक है ये ओजोन परत के लिए। रेडियो की लघु तरंगे आयन मंडल की किस परत से परावर्तित होकर धरातल में आती हैं? तो ये भी हमने एफ परत है उससे परावर्तित होकर आती हैं, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ऊपर से नीचे की ओर वायुमंडल की विभिन्न परतों की सीमाओं का कौन सा क्रम सही है? ऊपर से नीचे की ओर अपन को है ना जो परतों को जचाना है, तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, वायुमंडल के किस भाग में जलवाष्प की कुल मात्रा नब्बे प्रतिशत भाग विद्यमान रहता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्षोभ मंडल। नब्बे परसेंट जलवाष्प की मात्रा किस परत में होती है? तो क्षोभ मंडल इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि मौसम सब संबंधित सभी घटनाएं क्षोभ मंडल में होती है, इसलिए वहां पर जलवाष्प की मात्रा अधिक पाई जाती है। वायुमंडल का कौन सा भाग रसायन मंडल का एक भाग है? तो ओजोन मंडल इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, किस वायुमंडलीय परत को मौसमी परिवर्तन की छत के नाम से जाना जाता है? तो ये तो बार बार क्वेश्चन वही आ रहा है, क्षोभ मंडल है, क्योंकि मौसम संबंधित घटनाएं इसी में ही होती हैं घटित, तो क्वेश्चन यहाँ से उठेगा। हवाई जहाज प्राय उड़ते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा समताप मंडल में हवाई जहाज उड़ते हैं, क्योंकि यहाँ पर मौसम संबंधित घटनाएं घटित नहीं होती हैं, साफ मौसम होता है, इसलिए हवाई जहाज इसी में उड़ते हैं। तैंतालीसवां क्वेश्चन, वायुमंडल में ये अचानक है, ठीक है, यहाँ पर थोड़ा लिखने में गलती कर दी इन्होंने। वायुमंडल में अचानक आने वाली कमी निम्न में से किसका सूचक होती है? तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा तूफानी मौसम प्रमुख सूचक है इसका। आगे बढ़ते हैं, पृथ्वी के समीप पाई जाने वाली वायुमंडलीय परत क्या कहलाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ट्रोपोस्फेयर, इसका राइट आंसर, राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। वातावरण में सबसे ज्यादा ओजोन का संकेंद्रण कहाँ होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा समताप मंडल में, क्योंकि ओजोन परत इसी में पाई जाती है भाई, बार बार बोल रहा हूं मैं, समताप मंडल। समुद्र तल पर औसत वायु दाब कितना होता है? समुद्र तल पर पूछ रहा है, तो एक हजार तेरह दशमलव दो पांच मिली बार इसका राइट आंसर हो जाएगा, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। वायु दाब प्राय सर्वाधिक होता है जब वायु होती है। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा ठंडी और शुष्क। ठंडी और शुष्क जहां पर वायु होगी तो वो बैठ जाएगी एक जगह और वहां पर उसका भार ज्यादा हो जाएगा और वहां पर ही वायु दाब अधिक पाया जाएगा। राइट आंसर हो जाएगा ए। ठीक है, इसके बाद में आगे चलते हैं। पृथ्वी की सतह से सबसे दूर वातावरणीय परत को क्या कहते हैं? तो इसका राइट, राइट आंसर हो जाएगा सी, बहिर्मंडल। ठीक है, यानी पृथ्वी से सबसे दूरी पर स्थित हो ऐसा, ऐसी परत अपन को बताना है, तो सबसे दूरी पर तो वही होगी वायुमंडल की सबसे लास्ट वाली परत, तो बहिर्मंडल इसका राइट, राइट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं। सामान्य वायु दाब पाया जाता है सामान्य रूप से, तो सागर तल पर सामान्य वायु दाब पाया जाता है। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो सारे के सारे सत्य हैं। ठीक है, इसकी पीडीएफ मैं Teligram group पर उपलब्ध करा दूंगा, ये वीडियो पूरा देखने के बाद तो वहां पर और बढ़िया तरीके से पढ़ लेना। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो यहाँ पर सारे सत्य हैं, उपयुक्त सभी वाले क्वेश्चन आ रहे हैं ये। आगे बढ़ते हैं। बावनवा क्वेश्चन, ग्लोब पर दाब कटिबंधों की संख्या कितनी है? तो दाब कटिबंध यानी वायु दाब कटिबंध पूछ रहा है ये, तो सात हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन, डोलड्रम पेटी का विस्तार सामान्यतः पाया जाता है, तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा पांच डिग्री नॉर्थ से पांच डिग्री साउथ यानी दक्षिण। ये भूमध्य रेखा है, तो पांच डिग्री नॉर्थ यानी उत्तरी गोलार्ध में, पांच डिग्री दक्षिण में इसका विस्तार पाया जाता है। तो ये जो एरिया है इसमें है ना जो ये शांत पेटी पाई जाती है, यहाँ पर बिल्कुल साफ मौसम होता है, शांत पेटी है, यहाँ पर कोई हलचल नहीं होती है। इसके बारे में और ये इंपॉर्टेंट है। डोलड्रम क्षेत्र की विशेषता होती है, विशेषता पूछ रहा है, तो यहाँ पर देखो निम्न दाब और शांत पवनें चलती हैं, शांत पेटी भी बोला जाता है इसको, निम्न दाब होता है। आगे बढ़ते हैं। शांत पेटी किस रेखा के दोनों ओर पाई जाती है? तो ऊपर हमने देखा था भूमध्य रेखा, भूमध्य रेखा के दोनों ओर पाई जाती है ये पांच पांच डिग्री पर। आगे बढ़ते हैं। विश्व के सभी उष्ण मरुस्थल निम्न में से किस पेटी में स्थित है? तो उष्ण मरुस्थल पूछ रहा है किस पेटी में स्थित है, तो उपोष्ण कटिबंधीय उच्च दाब पेटी में ये उष्ण मरुस्थल पाए जाते हैं। बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। वायुमंडल में ट्रोपोस्फेयर के ऊपर कौन सी परत पाई जाती है? ट्रोपोस्फेयर के ऊपर कौन सी परत पाई जाती है ये बताना है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा स्ट्रेपोस्फेयर। आगे बढ़ते हैं। ओजोन परत पृथ्वी से करीब ऊंचाई पर है, ये क्या है? डी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
20 किलोमीटर तक। ओजोन परत है ना पृथ्वी से 20 किलोमीटर की ऊंचाई तक पाई जाती है। पृथ्वी से 20 किलोमीटर की ऊंचाई तक ओजोन परत पाई जाती है। जेट धाराएं प्राय कहाँ पाई जाती हैं? तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा क्षोभ सीमा में। क्षोभ सीमा में जेट धाराएं पाई जाती हैं। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी के ऊपर मौजूद वायुमंडलीय परतों की संख्या कितनी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पांच, पांच है। क्षोभ मंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, बाह्य मंडल और बहिर्मंडल, इनके अलग अलग नाम है। आगे, वायुमंडल के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही है? यानी एक सही है और बाकी सारे गलत है, तो इसको बढ़िया तरीके से आप पढ़ लोगे। बी जो गलत है वो मैं बता देता हूँ, ठीक है, सही है जो बता देता हूँ, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये सही है और सारे बाकी है ना जो गलत हैं। अगला क्वेश्चन है, चक्रवात की उत्पत्ति किस प्रकार होती है? तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी, दो विभिन्न वायु राशियों के मिलने से, दो भिन्न तापमान वाली वायु राशियों के मिलने से, क्योंकि ठंडी और गर्म वायु राशि जब आएगी तो उससे ये चक्रवात बन जाएगा। आगे वायुमंडलीय दशाओं में असाधारण परिवर्तन से, तो उपयुक्त सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा डी। आगे बढ़ते हैं, चक्रवात की दिशा क्या होती है? तो ये अपन को बताना है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा उत्तरी गोलार्ध में घड़ी की सुई के विपरीत और दक्षिणी गोलार्ध में घड़ी की सुई के अनुकूल, इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, चक्रवात की आकृति इनमें से किस प्रकार की होती है? तो अंडाकार इसकी आकृति होती है चक्रवात की, उपयोग सभी मत कर देना, तो अंडे के आकार का होता है ये। आगे बढ़ते हैं, चक्रवात का शांत क्षेत्र क्या कहलाता है? चक्षु, इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, चक्रवात की आंख एक विशेषता है। उष्णकटिबंधीय चक्रवात के जो केंद्र वाला भाग होता है उसे चक्रवात की आंख बोला जाता है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, फ्रंटल वर्षा किस कारण से होती है? चक्रवातीय गतिविधियों के कारण ये वर्षा होती है, फ्रंटल वर्षा। निम्नलिखित में से कौन सा से कथन सही है, ये बताना है अपन को, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, दोनों सही है। ठीक है, चक्रवात एक निम्न दाब तंत्र है। उत्तरी गोलार्ध के चक्रवात में पवन संचलन दक्षिणावर्ती है। तो जो चक्रवात होता है उसका केंद्र का तापमान है ना बिल्कुल लो होता है, निम्न दाब होता है वहां पर, और जो उसके किनारे होते हैं वहां पर उच्च दाब होता है, तो सही है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा एक और दो। अगला क्वेश्चन है, टी मापक, टी स्केल पर निम्न में से किसका मापन किया जाता है? तो टी स्केल है उस पर किसका मापन किया जाता है? तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, चक्रवातों की शक्ति का मापन किया जाता है कि कितना तीव्र गति से चक्रवात है ये बताना है। अगला क्वेश्चन है, फिलीपींस, जापान, चीन सागर में जो उष्णकटिबंधीय चक्रवातीय तूफान आते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? तो ये जो चक्रवात है ना उनको अलग अलग स्थानों पर अलग अलग नामों से जाना जाता है। तो ये फिलीपींस, जापान और चीन में पूछ रहा है कि चक्रवातों को, जो उष्णकटिबंधीय चक्रवात होते हैं उनको किस नाम से जाना जाता है? तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा टाइफून, टाइफून के नाम से जाना जाता है।
विली विली ऑस्ट्रेलिया में जाना जाता है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, हरिकेन चलते हैं, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा मिसिसिपी घाटी में ये हरिकेन चलते हैं। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा देश टाइफून से प्रभावित रहता है? सी इसका राइट आंसर हो जाएगा फिलीपीन एवं जापान टाइफून से प्रभावित रहता है। आगे बढ़ते हैं, उष्णकटिबंधीय चक्रवातों को ऑस्ट्रेलिया में किस नाम से जाना जाता है? तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि अभी अभी मैंने बताया था ऑस्ट्रेलिया में जो उष्णकटिबंधीय चक्रवात है उसको विली विली के नाम से जाना जाता है। आगे बढ़ते हैं, निम्न में से किस हवा में चक्रवातीय गति का अभाव पाया जाता है? कौन सी हवा होती है? सी इसका राइट आंसर हो जाएगा पापा गयो, ठीक है, जो पापा है ना वो गया, तो ये मान लेना आप, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चक्रवातों की उत्पत्ति से संबंधित भंवर सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? जो भंवर सिद्धांत दिया था उस किसने दिया था? तो इनमें से कोई नहीं है, कोई सा भी सही नहीं है, ठीक है, इनमें सारे गलत हैं, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, इसमें है ना जो अपन को मिलान करना है, तो ए का चौथा भारत, बी का एक संयुक्त राज्य अमेरिका, सी का दूसरा वाला पूर्वी एशिया और लास्ट में ऑस्ट्रेलिया आ जाएगा, तो ऐसे मिलान कर लेना। आगे बढ़ते हैं, चक्रवातों की उत्पत्ति से संबंधित ध्रुवीय वाताग्र सिद्धांत का प्रतिपादन निम्नलिखित में से किसके द्वारा किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जे बर्कनीज ने, ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत चक्रवातों की उत्पत्ति की व्याख्या नहीं करता है? कौन सा सिद्धांत चक्रवातों की व्याख्या नहीं कर रहा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रगामी तरंग सिद्धांत, ये चक्रवातों की व्याख्या नहीं करता है, बाकी ये करते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, टार्नेडो का मुख्य संबंध है, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा उत्तरी अमेरिका से, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, टाइफून नामक चक्रवात से कौन सा क्षेत्र प्रभावित होता है? तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा चीन, चीन सागर जो है ना वो प्रभावित होता है। आगे बढ़ते हैं, प्रतिचक्रवात की विशेषता है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा स्वच्छ आसमान, स्वच्छ आसमान जब होगा वहां पर प्रतिचक्रवात आएगा, तो इसकी विशेषता यही है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, उच्च दबाव वाली हवा जो केंद्र से बाहर की ओर चलती है क्या कहलाती हैं? तो यहाँ पर इसका राइट प्रतिचक्रवात में वायुदाब कहाँ अधिक होता है? केंद्र में, ठीक है, यहाँ पर प्रतिचक्रवात के बारे में पूछा था। प्रतिचक्रवात किस क्षेत्र में कम उत्पन्न होते हैं? भूमध्य रेखीय क्षेत्र में प्रतिचक्रवात बहुत कम उत्पन्न होते हैं, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, प्रतिचक्रवात किस क्षेत्र में अधिक उत्पन्न होते हैं? तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रतिचक्रवात उपोष्ण कटिबंधीय उच्च दाब क्षेत्र में ज्यादा उत्पन्न होते हैं। आगे बढ़ते हैं, प्रतिचक्रवात चक्रवात की तुलना में होते हैं, तो ये कंपैरिजन कर रहा है चक्रवात और प्रतिचक्रवात का, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा बड़े। ठीक है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा बड़े। आगे बढ़ते हैं, प्रतिचक्रवात की आकृति सामान्यतः होती है, चक्रवात की तो अंडाकार होती है, प्रतिचक्रवात की पूछ रहा है तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा गोलाकार। आगे बढ़ते हैं, प्रतिचक्रवात में वायु की दिशा होती है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा उत्तरी गोलार्ध में घड़ी की सुई के अनुकूल तथा दक्षिणी गोलार्ध में घड़ी की सुई के विपरीत। तो चक्रवात और प्रतिचक्रवात एक दूसरे के विपरीत हैं, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिचक्रवात के संदर्भ में सही है? तो इस ए इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रतिचक्रवात उच्च दाब केंद्रीय युक्त एक पवन तंत्र है। ठीक है, आगे बढ़ता हूं, निम्नलिखित में कौन सर्वाधिक विनाशकारी होता है? तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा टार्नेडो, टार्नेडो इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, टोर्नेडो है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा एक अति निम्न दाब केंद्र है टोर्नेडो। आगे बढ़ते हैं, चक्रवात कब होता है? तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा जब केंद्र में निम्न दाब और चारों ओर उच्च दाब होता है। तो हमने बात की थी ना चक्रवात जो क्वेश्चन आए थे वहां पर कि केंद्र का तापमान लो होता है, निम्न दाब होता है, किनारों पर उच्च दाब होता है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो यहाँ पर विचार करोगे तो चक्रवात में उत्तरी गोलार्ध में पवन प्रवाह की दिशा में प्रति दक्षिणावर्त है। उष्ण कटिबंधीय चक्रवात भूमि पर पहुंचने पर क्षीण हो जाते हैं क्योंकि उष्ण निम्न वायु की वृहत मात्रा में पूर्ति नहीं होती है। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा एक और दो, ये सत्य कथन पूछ रहा है ना, दोनों सही है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस मेघ को मोती की माता कहा जाता है? तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा पक्षाभ मेघ। ठीक है, इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, ऐसे घने दूसरी बादलों को क्या कहते हैं जो वर्षा करते हैं? बी इसका राइट आंसर हो जाएगा वर्षा स्त्री मेघ। नेफोमीटर में किसका मापन किया जाता है? उपयुक्त सभी, यानी वर्षा की मात्रा का, बादलों का दिशा एवं गति, सागरीय लवणता की जांच करता है ये नेफोमीटर। आगे बढ़ते हैं, कौन सा मेघ वायुमंडल में सर्वाधिक ऊंचाई पर निर्मित होता है? तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, ओक्टास मापनी का प्रयोग निम्नलिखित में से किसके मापन के लिए किया जाता है? तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा मेघ आच्छादन की मात्रा को। अगला क्वेश्चन है, रेशेदार दिखाई देने वाले मेघ को क्या कहते हैं? तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा पक्षाभ मेघ। फ्रेंड्स आज की वीडियो में इतना ही, चैनल पर जुड़े रहें। आगे के जितने भी पेपर होने वाले हैं, चाहे लोक प्रशासन हो, अर्थशास्त्र हो, समाजशास्त्र हो, हिंदी साहित्य हो, जितने भी पेपर होने वाले हैं उनके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन डालने वाला हूं, तो चैनल पर बने रहें। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you.